नमस्कार दोस्तों, मैं संजय चौधरी बुबाई और Tech Chala यूट्यूब चैनल में आप लोगों का फिर से स्वागत है। आज दोस्तों मैं cakewalk के ऊपर एक बेसिक सा ट्यूटोरियल लाने वाला हूँ। ये मेरा यूट्यूब चैनल मेरा डेस्कटॉप स्क्रीन के ऊपर आप देख पा रहे हैं। इधर बहुत सारा cakewalk रिलेटेड वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ दोस्तों। अगर आप अभी तक मेरे इस चैनल में cakewalk के ऊपर जो वीडियो मैंने डाला है वो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल को विजिट करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। बहुत ही काम का वीडियो है दोस्तों। चैनल का नाम है दोस्तों Tech Chala, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और प्लेलिस्ट में अगर जाएंगे तो प्लेलिस्ट में जाकर आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने प्लेलिस्ट में कैटेगरी में डिवाइड कर दिया हूँ। Copyright free music, live videos, DAW, cakewalk tutorial in Hindi. मतलब इसमें दोस्तों अभी तक 36 वीडियोस मैंने अपलोड कर चुका हूँ। आप इसमें cakewalk का डिटेल्ड वीडियो इसमें मिल जाएगा, तो आप भेंट कर सकते हैं मेरे इस चैनल को। अगर आप सपोज़ एफ एल स्टूडियो कर रहे हैं, क्यूबेस कर रहे हैं या फिर लॉजिक में आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो वहाँ से cakewalk में जंप करने के बाद आप क्या करोगे, कैसे उसको उसका इंटरफेस को समझोगे, उसमें काम करोगे, तो उसी का बेसिक सा एक ट्यूटोरियल जो शुरुआत के दिनों में मैंने दिया था, आप देख सकते हैं वो वीडियो। cakewalk को शुरू करने के लिए आपको क्या-क्या करना होगा उसी के ऊपर ये वीडियो है। शुरू से शुरुआत करते हैं एक बार। तो सबसे पहले आपको क्या दिखाना है दोस्तों, आपको cakewalk को कहाँ से डाउनलोड करना होगा वो आप देख लीजिए। आपको गूगल में जाना है, गूगल में जाने के cakewalk बाय बैंड लैब लिख देना है, बाय बैंड लैब। यहाँ पर नीचे देखिए डाउनलोड जो ऑप्शन वाला ऑप्शन है, cakewalk बाय बैंड लैब डाउनलोड, यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों। ऑफिशियल वेबसाइट है, वहाँ से हम इसको डाउनलोड करते हैं। डाउनलोड करने का दो तरीका है दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों डाउनलोड का ऑप्शन मिल गया है दोस्तों, डाउनलोड का बटन आपको दे दिया है। अगर आप यहाँ पर भी दाएं तरफ भी डाउनलोड का एक ऑप्शन है दोस्तों, लेकिन मैं यहाँ से डाउनलोड करूँगा तो दो तरह के ऑप्शन आपको दिखाई देगा दोस्तों, एक cakewalk इंस्टॉलर और बैंड लैब असिस्टेंट। दोनों ही तरफ से, मतलब दोनों इंस्टॉलर से आप इंस्टॉल कर सकते हैं। ये पुराना वाला मेथड है, पहले आपको बैंड लैब असिस्टेंट को डाउनलोड करना होता है, उसके बाद उसको इंस्टॉल करना होता है, उसके बाद वहाँ से cakewalk को इंस्टॉल किया जाता है। तो ये दोस्तों पुराना वाला मेथड है, मैं बोलूँगा आप इसमें मत जाइए, आप ये वाला नया वाला जो cakewalk इंस्टॉलर है इसी को इंस्टॉल कर दीजिएगा। नॉर्मल सॉफ्टवेयर जैसे इंस्टॉल होता है वैसे इंस्टॉल होगा, लेकिन इंस्टॉल करने के वक्त आपका कंप्यूटर लैपटॉप में इंटरनेट कनेक्शन ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि इंस्टॉलेशन के वक्त वो कुछ फाइल को डाउनलोड करता है और डाउनलोड करने के बाद वो इंस्टॉल होता है।
तो चलिए दोस्तों, सपोज़ मैंने, मैं समझ लेता हूँ कि आपके मशीन में cakewalk इंस्टॉल हो गया। अब cakewalk इंस्टॉल हो गया तो cakewalk को आप खोलेंगे कैसे? cakewalk को डबल क्लिक करने से खुल जाता है, बहुत ही ईजी है दोस्तों। <laughs> मतलब एक जोक किया आप लोगों से। तो cakewalk खुल रहा है दोस्तों। cakewalk खोलने के बाद आप क्या करोगे, सबसे बड़ा क्वेश्चन है। नया इंटरफेस, नया सिस्टम, नया DAW, कैसे आप इसमें प्रैक्टिस करोगे, कैसे इसमें आप ट्रैक बनाओगे, कैसे आप इसमें इंस्ट्रूमेंट को लोड करोगे। दोस्तों cakewalk एक ऐसा DAW है, फुल फीचर DAW है। इसके बारे में बहुत सारा वीडियो मैंने अपलोड कर दिया हूँ कि क्यों cakewalk आपको ज़रूरी है। दूसरा कोई महंगा वाला DAW अगर आप खरीद नहीं सकते तो क्यों cakewalk को, cakewalk को ही आपको इंस्टॉल करना है, cakewalk को ही आपको यूज़ में लेना है। इसका पूरा डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी दो तीन अपलोड कर चुका हूँ, आप लोग देख सकते हैं मेरे चैनल में जाके। न्यू प्रोजेक्ट में आते हैं दोस्तों। cakewalk में थर्ड पार्टी VST इंस्टॉल होता है, मतलब cakewalk अगर जब आप इंस्टॉल करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट कुछ बहुत अच्छा अच्छा इफेक्ट्स इसमें आपको मिल जाएंगे। VST इंस्ट्रूमेंट चार पाँच है, बहुत ही अच्छा अच्छा वो भी आपको मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि, कि आपको सिंथ चाहिए, अच्छा वाला सिंथ चाहिए, जैसे आप सर्ज को ही ले लीजिए, Surge synth master player, synth one, Tyler N six, ऐसे बहुत सारे जाबरा टू, जबरालेट, ताल नॉइज मेकर, बहुत सारा VST इंस्ट्रूमेंट है दोस्तों, VST प्लगइन्स है जो बिल्कुल ही फ्री में आता है और बहुत ही प्रोफेशनल VST इंस्ट्रूमेंट होता है दोस्तों वो सब। अगर आप चाहते हैं कि उस VST को आप अपना cakewalk में इंस्टॉल करना चाहते हैं तो वो भी पॉसिबल है। इसमें थर्ड पार्टी VST इंस्टॉल होता है और कोई भी परेशानी नहीं होता है। अनलिमिटेड ट्रैक इसमें आप क्रिएट कर सकते हैं, ट्रैक का कोई लिमिटेशन नहीं है। थर्ड पार्टी VST को यूज़ करने भी कोई लिमिटेशन नहीं है दोस्तों। तो चलिए पहले हम लोग एम्प्टी प्रोजेक्ट में क्लिक करते हैं। एम्प्टी प्रोजेक्ट में क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों प्रोजेक्ट ओपन होगा। यहाँ पर ओपनिंग प्रोजेक्ट दिखा रहा है दोस्तों। यहाँ पर VST स्कैन हो रहा है अभी तक। इसका जो इंटरफेस है दोस्तों, इस इंटरफेस के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी आप दे, आपको दे देते हैं। बाएं तरफ है इंस्पेक्टर पैनल। यहाँ पर दोस्तों जो बाय डिफ़ॉल्ट इफेक्ट दिया जाता है cakewalk के हर एक चैनल के साथ वो दिखा जाता है और इसको बोला जाता है inspector panel. Inspector panel panel को आप यहाँ से इसको यहाँ से आप इसको क्लोज कर सकते हैं। ये वाला छोटा वाला आइकॉन आप देख रहे हैं डबल एरो का, यहाँ से क्लिक करेंगे तो ये चला जाता है दोस्तों। और दाएं तरफ जो है इसको बोला जाता है ब्राउज़र। इस ब्राउज़र को दोस्तों सेम प्रोसेस, यहाँ से आप इसी, यहाँ पर भी एक डबल एरो है, इस डबल एरो से आप इसको छोटा मतलब कोलैप्स्ड कर सकते हैं अगर आपका स्पेस ज़्यादा चाहिए तो।
ये बोला जाता है दोस्तों यहाँ पर जो ऑप्शन है इसको चैनल रैक बोला जाता है, ये वाला ऑप्शन को। और ये जो एरिया है इस, इस इसको बोला जाता है प्लेलिस्ट, मतलब यहीं पर ही आपका ट्रैक रहेगा, यहाँ का इंस्ट्रूमेंट रहेगा वीएसटी इंस्ट्रूमेंट, और इंस्ट्रूमेंट का ये यहाँ पर ट्रैक रहेगा और आप यहीं से डिज़ाइन करेंगे। ऊपर में जो है दोस्तों ये मेनू बार है, यहाँ पर हर सॉफ्टवेयर में कुछ ना कुछ मेनू होता है तो वो मेनू आपको इधर दिखाई देगा। यहाँ पर दोस्तों टूल बार है, तो यहाँ पर आप एडवांस्ड और नॉन अरेंजर बेसिक बहुत सारा इंटरफेस आपको दिया गया है। मैं एडवांस में रखता हूँ, ये एडवांस अच्छा है दोस्तों। तो अब यहाँ पर ये टूल बार जो है, इस टूल बार में आप इधर देख सकते हैं बहुत सारा टूल दिया गया है। एक्सपोर्ट का ऑप्शन है, इधर टैब है, यहाँ पर आ, आ, मतलब जो कर्सर का टैब है इसमें आप सिलेक्ट कर्सर को इरेज कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, नो को ड्रॉ कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, ये सब टूल्स इधर दिया गया है। ये स्नैप का ऑप्शन है दोस्तों, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो स्नैप ऑन ऑफ होगा। यहाँ पर टाइम सिग्नेचर है दोस्तों, और ये प्ले स्टॉप और रिकॉर्ड का टैब है। यहाँ पर यहाँ पर टाइम एंड टेम्पो का टैब है दोस्तों। यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट 120 टेम्पो रहता है दोस्तों, और यहाँ पर फोर्टी एट हर्ज और ये सेटिंग्स है साउंड का, आप यहाँ तक देख सकते हैं। इधर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर एक डायल अप खुल जाता है। तो यहाँ पर 4800 है, यहाँ पर मैं forty one, forty four thousand one hundred में रखता हूँ। और ऑडियो बीट डेप्थ को मैं 24 रखने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि ये एक स्टैंडर्ड क्वालिटी का ऑप्शन होता है। इसको अप्लाई एंड ओके कर देना है। तो यहाँ पर 44.100 एंड 24 हो गया दोस्तों। ये यहाँ पर की सिग्नेचर है दोस्तों। यहाँ पर मेट्रोनोम का ऑप्शन है, आप इधर देख सकते हैं। ये मेट्रोनोम प्ले करते टाइम होगा, ये रिकॉर्ड करते टाइम मेट्रोनोम चलेगा। मेट्रोनोम का सेटिंग्स को खोलना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो मेट्रोनोम का सेटिंग्स खुल जाता है। अगर दोस्तों आप चाहते हैं कि रिकॉर्डिंग आप मिडी कीबोर्ड से जब रिकॉर्डिंग करेंगे तब आपका मेज़र सुनाई दे, मतलब चार बार टक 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 करे, उसके बाद आपका प्ले हेड चालू हो रन करना, तो उसके लिए आपको यहाँ पर एक कर देना है, तो आपको काउंट होगा चार बार, उसके बाद रिकॉर्डिंग चालू होगा। यहाँ पर दोस्तों म्यूट, सोलो फंक्शंस, बहुत सारा रिकॉर्ड, बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है। ऑटोमेशन का रीड एंड रिकॉर्ड का भी ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर ये लूप है दोस्तों, किसी भी जगह को आप सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे मैं थे 1 से 4 बार तक सिलेक्ट किया और यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो लूप ऑन हो जाता है इधर दोस्तों, और यहाँ से लूप ऑन ऑफ किया जाता है। यहाँ से लूप ऑन हो गया, लूप ऑफ हो गया।
तो ये था दोस्तों छोटा एक छोटा सा ओवरव्यू, कौन सा चीज़ को क्या कहते हैं इसका इंटरफेस के बारे में। तो अब दोस्तों यहाँ पर VST को कैसे कॉल किया जाता है, क्योंकि VST के अलावा तो आप कुछ कर ही नहीं सकते DAW में। DAW का जो बैकबोन होता है वो VST होता है। आपको VST को यहाँ पर कॉल करना होता है, उसके बाद उसमें साउंड को डिज़ाइन करना होता है। तो VST कहाँ मिलेगा दोस्तों? VST मिलेगा यहाँ पर दाएं तरफ जो ब्राउज़र था उस ब्राउज़र में। आप इस ब्राउज़र को कीबोर्ड से भी कोलैप्स कर सकते हैं। अगर कीबोर्ड से बी प्रेस करेंगे तो ये ब्राउज़र कोलैप्स्ड हो जाएगा, फिर से बी प्रेस करेंगे तो ब्राउज़र आ जाता है दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ऑप्शन है एक, ये देखिए मीडिया प्लगइन्स, नोट्स और ऑडियो इफेक्ट्स, इफेक्ट्स और इंस्टार्ट वर्चुअल इंस्ट्रूमेंट। तो दोस्तों प्लगइन्स में, प्लगइन्स टैब में रहना है। उसके बाद प्लगइन्स टैब में रहने के बाद यहाँ पर देखिए एक छोटा सा पियानो जैसा सिम्बॉल है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों VST instrument इसी ऑप्शन के अंदर रहता है। मैं कैटेगरी में इसको भाग कर डिवाइड कर दिया हूँ और यहाँ पर बस है, यहाँ पर ड्रम है, यहाँ पर फ्री सिंथ है। फ्री सिंथ मतलब ये 100% फ्री सिंथ है दोस्तों, मतलब आप इसको इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं। किसी किसी VST को डाउनलोड करने के लिए आपको वहाँ उधर रजिस्टर करना होता है उसके वेबसाइट में, लेकिन वो फ्री है दोस्तों, मतलब 100% फ्री है। आप बहुत ही बहुत ही प्रोफेशनल इसमें से काम कर सकते हैं इस फ्री वाला VST से। तो यहाँ पर जनरल मिडी cakewalk TTS, cakewalk TTS के बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो कल अपलोड किया हूँ, आई बटन में जाके आप देख सकते हैं। यहाँ पर गिटार का VST, मैं सबको कैटेगरी में इसको डिवाइड करके रखा हूँ, आप लोग भी कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। कैटेगरी में कैसे डिवाइड किया जाता है। VST instrument का जब मैंने ट्यूटोरियल अपलोड किया था उसी ट्यूटोरियल में ये था, आप वो भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों क्या करते हैं, पहले एक हम VST को कॉल कर लेते हैं। VST को कहाँ से कॉल करेंगे दोस्तों, फ्री सिंथ्स में जाके हम VST को ले लेते हैं। पोडोल्स की सुपरट्रॉन, चलिए सुपरट्रॉन को ही ले लेते हैं। देखिए दोस्तों, VST को कॉल करने के लिए आपको क्या करना होगा, जो भी आप VST का इधर नाम देख रहे हैं, मतलब VST इधर है, उसको ड्रैग एंड ड्रॉप करना होगा। इधर जो VST का चैनल का जो रैक है उस रैक में आपको कॉल करना होगा। क्या करना होगा, यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, यहाँ पर छोड़ देंगे, एक डायलॉग बॉक्स खुल जाता है दोस्तों। अभी के लिए शुरुआत के लिए आपको ध्यान में रखना होगा कि सिंपल इंस्ट्रूमेंट ट्रैक में आपको टिक रहना होगा और एनेबल मीडिया आउटपुट और सिंथ प्रॉपर्टी पेज, ये तीनों में ट्रिक रहेगा। और, और आस्क एवरी टाइम भी कर देना है दोस्तों, इसको हाइड मत करना है क्योंकि ये वाला डायलॉग बॉक्स बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कभी-कभी, तो इसलिए हर बार आपको आस्क करेगा, उसके लिए यहाँ पर टिस, टिक होना ज़रूरी है। तो इसको ओके करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर जो सुपरट्रॉन का वीएसटी हो जाएगा दोस्तों। ऐसे तो ये फ्री वाला वीएसटी है, इसीलिए यहाँ पर एक मैसेज देता है दोस्तों, thank you message, you can support. अब यहाँ पर दोस्तों हम क्या करेंगे, इसका साउंड को सुनेंगे। ये यहाँ से दोस्तों वीएसटी को कॉल किया जाता है और यहाँ से आप इसका प्रीसेट्स अगर चेंज करना चाहते हैं तो प्रीसेट्स को आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं यहाँ से। तो दोस्तों वीएसटी को कॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ये वीएसटी का आप देख सकते हैं, यहाँ पर तो छोटा वाला एक एरो आ गया है इधर, इसको आप क्लिक करेंगे तो ये बड़ा हो जाता है दोस्तों। और इसको आप ज़्यादा भी बड़ा कर सकते हैं, यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो इसका बहुत सारा ऑप्शन इधर खुल जाता है दोस्तों। तो इसको ये फ्लेक्सिबल है, इसको आप इधर दाएं तरफ करेंगे तो ये कोलैप्स्ड हो जाएगा। यहाँ से दोस्तों आप इसको ट्रैक का हाइट जो है उसको छोटा भी कर सकते हैं। ये दोस्तों वीएसटी का प्रॉपर्टी हो गया और ये हो गया प्लेलिस्ट। अब दोस्तों क्या करना होगा, आप ऐसे तो आप यहाँ पर की मिडी कीबोर्ड से रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, लेकिन मैं चाहूँगा कि आप पियानो रोल में जाके ड्रॉ करें तो बहुत अच्छा होता है दोस्तों सीखने के लिए। तो रिकॉर्डिंग करने के लिए दोस्तों कुछ नहीं, आ, मैं दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पर ये जो लाल वाला ऑप्शन है, यहाँ पर इस ऑप्शन को टिक कर देना है और यहाँ पर 120 है दोस्तों, मैं इसको थोड़ा सा घटा देता हूँ, 90 कर देता हूँ। और दोस्तों यहाँ पर देखिए एक रिकॉर्ड का बटन दिया गया है, अगर आप इसमें क्लिक कर देंगे तो रिकॉर्ड होना चालू हो जाएगा दोस्तों। मैं क्लिक कर देता हूँ, देखिए 3 4। दोस्तों आप लोग, आप लोगों ने देख लिया कैसे यहाँ पर रिकॉर्डिंग चालू हो गया था। मैं 6 नंबर से चालू कर दिया था दोस्तों, इसीलिए इसको पहले लाना होगा। अब रिकॉर्डिंग ख़त्म हो गया दोस्तों, तो मैं क्या करूँगा, इधर इसको रिकॉर्डिंग को ऑफ कर दूंगा। इस ट्रैक को रिकॉर्डिंग के लिए ऑफ कर दिया। तो इसको प्ले बटन देखिए दोस्तों, प्ले हेड को समझ लेते हैं एक बार, पहले समझ लीजिए ये आपका प्ले हेड है।
ये जहाँ रहेगा वहाँ से स्पेस बार दबाएंगे तो ये चालू हो जाता है प्ले होना। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि प्ले बटन को पहले लाने के लिए कहीं पर भी हो तो उसके लिए आपको सिर्फ डब्लू दबाना है। डब्लू दबाने से ये प्ले हेड पीछ एकदम सामने आ जाता है वन नंबर ट्रैक में। तो कैसे इसको रिकॉर्ड किया जाता है, अगर आप चाहते हैं कि पियानो रोल में जाके आप ड्रॉ करेंगे तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर इसका जो हेड है, इस हेड में इसका जो हेड है दोस्तों यहाँ पर आप डबल क्लिक कर सकते हैं, या फिर किसी कहीं पर भी आप डबल क्लिक करेंगे तो ये पियानो रोल खुल जाता है दोस्तों। तो अब ये देखिए यहाँ पर प्लेलिस्ट भी दिखा रहा है और पियानो रोल भी दिखा रहा है। तो पियानो रोल को बड़ा करने के लिए दोस्तों कंप्यूटर से शिफ्ट और डी दबाएंगे तो पियानो रोल बड़ा हो जाता है, फिर से शिफ्ट और डी दबाएंगे तो पियानो रोल छोटा हो जाता है। तो मैं फ़िलहाल के लिए पियानो रोल को बड़ा कर लेता हूँ। और यहाँ पर बहुत सारा दोस्तों मतलब ग्रिड लाइन बहुत बत्तीस ग्रिड लाइन दिखा रहा है। अगर मैं चाहता हूँ कि ग्रिड लाइन को कम दिखाना है तो व्यू में जाएंगे, शो और हाइड ग्रिड लाइन करेंगे तो देखिए ये डिफ़ॉल्ट आठ मतलब वन टू थ्री फोर चार ग्रिड लाइन आपको दिखाएगा। लेकिन अगर ग्रिड लाइन को आप शो करेंगे तो ग्रिड लाइन जो रेजोल्यूशन होगा रेजोल्यूशन के हिसाब से आपको दिखाएगा। तो रेजोल्यूशन कहाँ से देखा जाता है दोस्तों, यहाँ पर आएंगे grid resolution one by sixteen है वन बाई एट करेंगे तो दोस्तों यह देखिए वन बाई एट हो गया ग्रिड रेजोल्यूशन। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जूम इन और जूम आउट का ऑप्शन दिया गया है दोस्तों। यहाँ पर ये vertically zoom in zoom out है, यहाँ से आप कर सकते हैं। तो यहाँ से करेंगे तो दोस्तों ये छोटा हो जा रहा है देखिए, और यहाँ से ये बड़ा हो रहा है दोस्तों। और यहाँ पर ऊपर में horizontally zoom in zoom out है, इसको आप हॉरिजॉन्टली कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से क्या करूँगा दोस्तों, आप यहाँ से भी इसको ड्रॉ कर सकते हैं। पियानो रोल के ऊपर एक पियानो रोल के ऊपर एक बड़ा सा ट्यूटोरियल, एक कंप्लीट ट्यूटोरियल मैंने अपलोड किया हूँ दोस्तों। अगर आप अभी तक नहीं देखे हैं तो देख सकते हैं। तो इसको काटने के लिए दोस्तों मतलब पियानो रोल को काट देना है, मतलब यहाँ से बाहर निकालना है तो दोस्तों यहाँ पर क्लिक कर देंगे, पियानो रोल कट जाएगा। तो यहाँ पर कंसोल व्यू में आ जाएगा दोस्तों, कंसोल व्यू को भी काट देंगे। उसके बाद यहाँ पर ये आता है दोस्तों, तो इसको छोटा कर देते हैं। यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे तो ये छोटा हो जाएगा। अब फिर से अगर आपको VST चाहिए तो दोस्तों सेम प्रोसेस है, यहाँ पर सर्च में जाएंगे, सर्च को क्लिक कर देंगे, सिंपल वही तीनों रहेगा। आ गया दोस्तों सर्च का आप पिच यहाँ से चेंज कर सकते हैं। पिच चेंज करके आप आप बजा सकते हैं। और इसको अगर आप चाहते हैं कि इस यहाँ पर भी आप मिडी पियानो रोल में जाएंगे तो डबल क्लिक करके उसी प्लेलिस्ट के ऊपर डबल क्लिक करके आप पियानो रोल में जा सकते हैं। यहाँ पर से कुछ भी आप डिज़ाइन कर सकते हैं अपने हिसाब से साउंड को। Single click drag and hold करेंगे तो ये ड्रॉ होगा, अगर डबल क्लिक करेंगे तो इसी का जो लेंथ एंड वेलोसिटी है उसी वेलोसिटी में इसको ये कॉपी करता जाएगा दोस्तों। इसको बीच में से काटने के लिए, इसको डिवाइड करने के लिए ऑल्ट दबा के आप ये देखिए कैंची का सिंबल आ गया है सीजर का, यहाँ से काट सकते हैं, यहाँ से काट सकते हैं। ये तीनों में डिवाइड हो गया। इसको मूव करने के लिए ऊपर, मूव करने के लिए नीचे, इसको ऑल्ट दबा के अगर आप माउस व्हील को छोटा बड़ा करेंगे, ऊपर नीचे करेंगे तो ये जूम इन जूम आउट होता है दोस्तों। किसी भी नोट को अगर आप सिलेक्ट करेंगे तो उसको वहाँ पर क्लिक करने से ये सिलेक्ट हो जाता है दोस्तों। अगर मल्टीपल नोट को आप सिलेक्ट करना चाहते हैं तो कंट्रोल दबा के नोट को आप क्लिक करते जाएंगे तो वो सिलेक्ट होता जाएगा दोस्तों। डिसलेक्ट करने के लिए कहीं पर भी बाहर सिंगल क्लिक करने से डिसलेक्ट हो जाता है। अगर मल्टीपल नोट को आप सिलेक्ट करना चाहते हैं तो दोस्तों राइट क्लिक करके ड्रैग करेंगे माउस को तो देखिए एक ब्लू सा स्क्वायर सर्क स्क्वायर आता है दोस्तों, रेक्टेंगल। उसी के उस रेक्टेंगल के अंदर जितना सारा नोट रहेगा दोस्तों वो सब एक साथ सिलेक्ट हो जाएगा। किसी भी नोट को डिलीट करने के लिए दोस्तों यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे वहाँ पर जाके तो ये डिलीट हो जाता है दोस्तों। राइट क्लिक करने से डिलीट हो जाता है। या फिर आप कम एक काम कर सकते हैं, किसी भी नोट को डिलीट करने के लिए आप सिलेक्ट करेंगे, कीबोर्ड से डिलीट की प्रेस करेंगे, फिर से भी ये डिलीट हो जाता है दोस्तों। बहुत ही सिंपल। छोटा या बड़ा करने के लिए दोस्तों यहाँ पर जाएंगे तो देखिए दोनों एरो में ये सिम चेंज हो जा रहा है। माउस माउस यहाँ पर पेंसिल है, गए दो एरो में कन्वर्ट हो गया। अब इसको आप दाएं बाएं कर सकते हैं तो ये लंबा हो जाएगा। बाएं तरफ से भी सेम है दोस्तों, मतलब बाएं तरफ से छोटा बड़ा करने के लिए आपको कोई कहीं पर भी कोई ऑप्शन को ऑन नहीं करना होगा। और इसका वेलोसिटी दोस्तों क्या करेंगे, ये किसी भी नोट का वेलोसिटी, ये इसका नोट का वेलोसिटी है, इसको सिलेक्ट करने के बाद या फिर आप बिना सिलेक्ट किए ही यहाँ पर इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। अगर मल्टी एक ही लाइन पे मल्टीपल नोट है दोस्तों तो तब आपको सिलेक्ट करना ज़रूरी हो जाता है। इसको सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करने के बाद यहाँ आएंगे, या फिर आप कंफ्यूज्ड, अगर आपको नहीं पता चल रहा है कि कौन सा वाला नोट नोट का वेलोसिटी कम हो रहा है तो दोस्तों उसके लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। किसी भी नोट के ऊपर आप जाएंगे तो पेंसिल देखिए दो फोर एरो में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका मतलब है आप इसको मूव कर सकते हैं।
साइड में आएंगे तो दो एरो में कन्वर्ट हो जा रहा है, मतलब इसको आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। और एक ऑप्शन है दोस्तों, थोड़ा सा ऊपर जाएंगे इसका एज की तरफ तो देखिए यहाँ पर दोस्तों एक पिरामिड सा सिंबल आ जाता है, पेंसिल के बगल में एक सिंबल आ गया दोस्तों। आप देखिए एक लाइन जैसा, पिरामिड जैसा त्रिभुज कुछ आ गया है। इसको अगर आप क्लिक करके छोटा बड़ा करेंगे तो इसका वेलोसिटी कम हो जा, कम ज़्यादा होता होगा दोस्तों। तो यहाँ पर से भी आप वेलोसिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। किसी भी नोट के ऊपर आप जाएंगे तो वो सिंबल आ जाता है, उसका वेलोसिटी कम या ज़्यादा होगा। तो पियानो रोल में ये कुछ ज़रूरत की चीज़ें है दोस्तों जो आपको जानना चाहिए, उसके बाद आप प्रैक्टिस कर पाएंगे अच्छे से। अब दोस्तों थोड़ा प्लेलिस्ट को समझ लेते हैं। प्लेलिस्ट को आप इधर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट को मैंने छोटा कर रहा हूँ। प्लेलिस्ट के पीछे दोस्तों देखिए ग्रिड लाइन है, मतलब ये वन टू थ्री फोर आपको लाइन दिख रहा है। ये आप यहाँ से ऑप्शन को चेंज कर सकते हैं कि मुझे प्ले जो ट्रैक मैंने लिया इसके, इसके ऊपर मुझे ग्रिड लाइन चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर आना है, आने के बाद ये व्यू में जाना है, व्यू में जाने के बाद डिस्प्ले, डिस्प्ले में जाने के बाद दोस्तों सो जो वर्टिकल ग्रिड लाइंस जो है इसको इन फ्रंट ऑफ क्लिप्स, मतलब ये जो क्लिप्स है क्लिप्स के ऊपर आपको दिखना है तो वो ऑन कर देना है, तो क्लिप्स के ऊपर आपको ग्रिड लाइंस दिखेगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मुझे क्लिप्स के ऊपर ग्रिड लाइन नहीं दिखना है तो यहाँ पर जाना है, जाने के बाद डिस्प्ले में जाना है, डिस्प्ले में जाने के बाद वर्चुअल ग्रिड लाइंस के ऊपर बिहाइंड क्लिप्स करेंगे तो क्लिप्स के ऊपर आपको कोई ग्रिड लाइन नहीं दिखेगा, क्लिप के बिहाइंड में दिखेगा। दोनों ही कमाल का चीज़ है दोस्तों, आपके, आपका सुविधा के हिसाब से आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। अब दोस्तों ये क्लिप है दोस्तों, मतलब ये देखिए ये क्लिप, मतलब जितना सारा हम रिकॉर्डिंग किया है ये एक एक छोटा छोटा क्लिप है। इस क्लिप को आप डिवाइड कर सकते हैं जैसे पियानो रोल में आप करते थे किसी भी नोट को काटने के लिए। यहाँ पर भी सेम है दोस्तों। अगर मैं चाहता हूँ ये सात बार तक है, वन टू मतलब one two three four five six seven, मैं इसको चार से डिवाइड करना चाहता हूँ तो ऑल्ट दबा के ये चार में डिवाइड हो गया दोस्तों। तो इसीलिए दोस्तों मतलब अगर आपको क्लिप को लेके काम करना है तो व्यू में जाने के बाद आप डिस्प्ले में जाने के बाद अगर वर्चुअल ग्रिड लाइंस को इन फ्रंट क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर ये ऑल्ट का जो ऑप्शन है इसमें आपको ग्रिड लाइन के ऊपर आप कैंची को लेके जा सकते हैं और वहाँ पर से इसको काट सकते हैं। तो देखिए ये ऑलरेडी तीनों क्लिप में डिवाइड हो गया दोस्तों। मतलब था तो सिर्फ एक क्लिप ही है, लेकिन डिवाइड हो गया तीन क्लिप में। यहाँ पर देखिए मैं इसको आगे पीछे कर सकता हूँ, अभी क्लिप में डिवाइड हो गया है दोस्तों। किसी भी क्लिप को अगर ज्वाइंट करना है, मतलब समझ लीजिए यहाँ पर मैंने ये क्लिप में डिवाइड कर दिया और यहाँ पर से मैं थोड़ा बहुत कुछ और बना देता हूँ। चलिए देखते हैं, ये दोनों बनाया दोस्तों, यहाँ पर से काट देंगे। ये देखिए दोनों यहाँ पर और एक क्लिप रेडी हो गया दोस्तों। फिर से अगर मैं चाहूँ कि यहाँ पर से मतलब बारह नंबर से कुछ बनाऊँ, ये नंबर ट्वेल्व में है तो यहाँ पर मैं कुछ बनाना चाहता हूँ, इसको फिर से काट देंगे। तो देखिए यहाँ पर और एक क्लिप रेडी हो गया दोस्तों, यहाँ पर देखिए। तो अगर हम चाहते हैं कि इस क्लिप को और इस क्लिप को अगर ज्वाइंट कर लेंगे तो कैसे ज्वाइंट करेंगे दोस्तों? सिंपल सा हिसाब है, राइट क्लिक करके इसको सिलेक्ट करेंगे या फिर आप सिलेक्ट करने के लिए एक एक कंट्रोल दबा के आप सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर मेरा तो सबसे अच्छा तरीका लगता है राइट क्लिक करके ड्रैग करके मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे हेड के ऊपर और यहाँ पर देखिए दोस्तों बाउंस टू क्लिप कह के ऑप्शन एक है, बाउंस टू क्लिप्स। इस बाउंस टू क्लिप में क्लिक कर देंगे तो दोस्तों ये एक ट्रैक मतलब एक क्लिप बन जाता है दोस्तों। देखिए अभी ये तीन चार क्लिप नहीं है, किसी भी जगह सिलेक्ट करेंगे तो फर्स्ट से लास्ट तक ये सिलेक्ट हो रहा है दोस्तों। इसको फिर से डिवाइड करने के लिए आप ऑल्ट दबा के आप किसी भी जगह से इसको डिवाइड कर सकते हैं, किसी भी जगह से। तो ये बहुत सारा क्लिप्स बन गया फिर से दोस्तों देखिए। तो इसको आप मूव कर सकते हैं कहीं पर भी। किसी भी क्लिप्स को अगर डिलीट करना चाहते हैं दोस्तों तो उसके लिए आपको सिलेक्ट करना होता है। सिलेक्ट करने के बाद डिलीट की प्रेस करने से वो वाला क्लिप डिलीट हो जाता है। ट्रैक तो रह जाएगा दोस्तों, लेकिन वो वाला क्लिप डिलीट हो जाएगा। यहाँ से भी अगर डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए मैं डिलीट की प्रेस करूँगा, ये डिलीट हो जाएगा। यहाँ से इसको भी डिलीट कर सकते हैं, यहाँ पर से डिलीट कर सकते हैं। अब इसको अगर पियानो रोल में खोलेंगे तो देखिए पियानो रोल में जितना सारा उधर नोट था वो सब भी डिलीट हो गया दोस्तों। मतलब जहाँ तक क्लिप्स रहेगा वहाँ तक पियानो रोल का जो ड्रॉ लाइन है वो ड्रॉ लाइन आपको दिखाएगा, क्लिप नोट का लाइन आपको दिखाएगा। ये बहुत ही मज़ेदार चीज़ है cakewalk का दोस्तों, बहुत ही फ्लेक्सिबल है, आप अपने तरीके से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही हैंडी है, यूज़र फ्रेंडली है। तो क्लिप को ऐसे आप डिलीट या रिमूव कर सकते हैं। मैं इसको रिमूव कर दिया। पियानो रोल में घुसने के लिए डबल क्लिक करने से पियानो रोल में घुस जाता है दोस्तों। तो दोस्तों प्रोजेक्ट को सेव करने के लिए फाइल सेव में जाएंगे तो पहले कंट्रोल एस दबाएंगे तो सेव का ऑप्शन मांगेगा। यहाँ से आप अपना किसी भी फोल्डर को सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर बाय डिफ़ॉल्ट फोल्डर रख सकते हैं। यहाँ पर प्रोजेक्ट का एक नाम देना होगा, ठीक है।
मैं B S I C basic नाम दे देता हूँ, उसमें सेव कर देता हूँ। ये एक ऑप्शन मांगता है कि दोस्तों कि ये cakewalk में सेव करते हैं। Cakewalk always choose to several the type of saving song project, मतलब ये C W P cakewalk project में सेव हो रहा है, इसका एक्सटेंशन में इसको ओके कर देना है तो cakewalk में वो सेव हो जाएगा दोस्तों। अगर गाने को एक्सपोर्ट करना है तो दोस्तों यहाँ से आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट बटन है दिया गया है, लेकिन कैसे प्रॉपरली एक्सपोर्ट करना है वो थोड़े दिन बाद आपको सिखाऊंगा। आप पहले प्रोजेक्ट को सेव कीजिए और उसके ऊपर काम करते रहिए। इसका जो दूसरे वाला वीडियो होगा उस वीडियो में मैं कैसे इफेक्ट प्लगइन को इस्तेमाल किया जाता है उसके ऊपर ट्यूटोरियल बनाऊंगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मुलाकात होगा दूसरे एक वीडियो में दूसरे एक ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए गुड बाय। जो लोग अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो जल्दी से मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि मेरा अपलोड किया हुआ वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे जल्द आप लोगों के पास पहुंच जाए। और दोस्तों लोगों में ये वीडियो शेयर कर देना, तो किसी ना किसी को इस वीडियो से हेल्प होने वाला है। और पास वाले जो घंटी का आइकॉन है उसमें भी ज़ोर से दबा देना, ताकि घंटी का आवाज़ वहाँ से मेरे कान तक पहुँच जाए। तो दोस्तों तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, मुलाकात होगा दूसरे एक वीडियो में दूसरे एक ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए good bye and thank you.